शतरंज, जिसे chess कहा जाता है, एक ऐसा खेल है जो दिमाग की ताकत और सोचने की गहराई को परखता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि शतरंज का सबसे छोटा और सबसे साधारण दिखने वाला मोहरा प्यादा असल में कितना खास है? शतरंज की शुरुआत भारत में हुई थी और इसे उस समय चतुरंग कहा जाता था। तब यह खेल राजा महाराजाओं का मनोरंजन हुआ करता था और युद्ध की रणनीति समझने का जरिया भी था। उस समय प्यादे को पदाती कहा जाता था, जो युद्ध के मैदान में चलने वाले सैनिकों का प्रतीक था। ये सैनिक लड़ाई में सबसे पहले भेजे जाते थे। उनका काम होता था रास्ता साफ करना, लेकिन उनकी भूमिका सेना के लिए बहुत जरूरी हुआ करती थी। शतरंज के प्यादे का भी यही काम है। यह खेल की शुरुआत में धीरे धीरे आगे बढ़ता है, लेकिन अगर इसे सही दिशा में ले जाया जाए तो यह सबसे ताकतवर मोहरा बन सकता है। शतरंज में प्यादा सबसे छोटा और सीमित चालों वाला मोहरा है। यह सीधे एक कदम चलता है और तिरछा हमला करता है। शुरुआत में शतरंज में प्यादे की चाल आज के जैसी नहीं थी। पुराने समय में प्यादा केवल एक कदम ही चल सकता था। बाद में जब शतरंज यूरोप पहुंचा तो इसे थोड़ा आसान और तेज बनाने के लिए नियम बदले गए। अब प्यादा अपनी पहली चाल में दो कदम चल सकता है, जिससे खेल और रोमांचक हो गया। प्यादे की असली ताकत तब दिखाई देती है जब वह बोर्ड की आखिरी लाइन में पहुंच जाता है। वहां पहुंचकर यह किसी भी मोहरे में बदल सकता है, चाहे फिर वो वजीर हो, हाथी हो, घोड़ा या फिर ऊंट। यही उसे खास बनाता है। यह सिखाता है कि अगर आप अपने छोटे छोटे कदम सही तरीके से उठाएंगे तो आप भी बड़ा मुकाम हासिल कर सकते हैं। प्यादा हमारी जिंदगी का भी आईना है। जैसे प्यादा एक एक कदम आगे बढ़ाता है, वैसे ही जिंदगी में हमें छोटे छोटे कदम उठाने चाहिए। ये कदम भले ही साधारण लगें, लेकिन अगर इन्हें सही दिशा में लिया जाए तो वे हमें बड़ी सफलता तक पहुंचा सकते हैं। प्यादा यह भी सिखाता है कि शुरुआत में कमजोर दिखना कोई बुरी बात नहीं है। अगर हमारे अंदर धैर्य और लगन हो तो हम अपनी जगह बना सकते हैं। हर बड़ा शतरंज खिलाड़ी यह जानता है कि प्यादे का सही इस्तेमाल करना ही असली गेम प्लान है।